28 अप्रैल को एक 33 वर्षीय महिला अपनी बच्ची को स्तनपान कराती होती है और वो बच्ची उसके हाथ से फिसलकर चौथी मंजिल से तीसरी मंजिल के छज्जे पर गिर जाती है। ये घटना का वीडियो जो है वायरल हो जाता है और उसके ऊपर जो कमेंट आते हैं वो कमेंट इस महिला की जान ले लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका फौजी और आज की हमारी जो कहानी है, दर्दनाक कहानी, वो इस घटना पर आधारित है। रमिया नाम की एक महिला होती है, वो अपनी बच्ची जो है महीने की बच्ची होती है, उसको स्तनपान करा रही होती है। तभी वो बच्ची जो है अचानक उसके हाथ से फिसल कर तीसरी मंजिल पर जो है गिर जाती है। वो चौथी मंजिल के एक गैलरी में बैठी होती है, वहाँ से बच्ची फिसल कर तीसरी मंजिल के एक छज्जे पर गिर जाती है। ये घटना जो है घटित होते ही वो महिला चिल्लाती है और आस पड़ोस के कॉलोनी के लोग एकत्रित हो जाते हैं। वो नीचे जो है कपड़ा फैलाकर खड़े हो जाते हैं कि आखिर बच्ची ऊपर से फिसल कर नीचे आए तो उस बच्ची को चोट नहीं लगे और वो सीधी ज़मीन पर नहीं गिरे। और ऊपर से जो है दूसरी मंजिल के लोग वहाँ पर तीसरी मंजिल पर चढ़कर और उस बच्ची को बचाने का प्रयास करते हैं कि कैसे कैसे इस बच्ची को बचा लिया जाए। यानी कि वो माँ और उस कॉलोनी के सभी लोग थे, वो उस बच्ची को हर व्यक्ति बचाने का प्रयास कर रहा था। और कुछ लोग जो सोशल मीडिया पे नकली आइडिया एम एल फलाना सिंह, एम एल धिंगड़ा सिंह लिख के, और ना तो उनका फोटो है, ना उनकी आइडेंटिटी है, ना उनके पास कोई संस्कार है, ना उनके परिवार के लोगों ने उनको संस्कार दिए। इसके संस्कार विहीन लोग जो हैं अपनी भद्र भाषा और अपने भद्र कमेंट से उस महिला को इतना हाथ कर देते हैं कि वो महिला पाँच साल के बेटे और सात महीने की बेटी को छोड़कर जो है इस संसार को छोड़कर चली जाती है। आखिर वो महिला इतनी आहत हो जाती है कि लोगों के द्वारा जो कमेंट और जो फब्तियाँ कसी जा रही थी उसके ऊपर, उनसे वो बहुत दुखी हो जाती है कि वो मैं बच्ची को मेरी को गिराना नहीं चाह रही थी, लेकिन अचानक एक माँ जब अपनी बच्ची को दूध पिलाती होती है और उसके हाथ से फिसल कर वो गिर जाती है। ये एक हादसा था, ना कि जानबूझ की गई कोई घटना थी। लोगों को बहुत समझाने का प्रयास करती है, लेकिन वो समझाते समझाते लोगों को थक जाती है और आखिरकार वो हार मान जाती है और अपने आप को ख़त्म कर लेती है। वो मायके गई होती है और मायके से वापस आती है। वापस आने के बाद में जब वो अपने घर पे आती है, परिवार के लोग उसको फ़ोन करते हैं और वो फ़ोन नहीं उठाती है। जब परिवार के लोग वहाँ पहुँचते हैं तब उसको उसके अपार्टमेंट के अंदर मर्द पाते हैं और जब वो महिला की पूरी कुंडली खोलते हैं, पता लगता है कि इस महिला के मरने का कारण जो था वो सोशल मीडिया पर अभद्र कमेंट, असंस्कारी लोगों द्वारा उनकी गंदी जुबान से और गंदे हाथों से लिखे गए कमेंट की वजह से उस महिला की जान चलेगी। आज हजारों लोग हैं, इंक्लूडेड मी, सभी लोग जो हैं सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं। तो बहुत सारे लोग होते हैं जो अपना रास्ता बदल लेते हैं या अपना काम करने का तरीका बदल लेते हैं या उन लोगों से जो है दूरियां बना लेते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो ऐसा नहीं कर पाते। उन जैसे रमिया नाम की ये महिला जो है वो ऐसा नहीं कर पाई और उसको आज संसार छोड़ के जाना पड़ा। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दूरियां बना चुके हैं किसी से, तो उसका कारण यही है कि सोशल मीडिया पे वो झेल रहे प्रताड़ना को स्वीकार नहीं कर रहे हैं और वो ऐसे लोगों से प्रताड़ना झेलना नहीं चाहते, इसलिए ऐसे लोगों से दूरियां बनाकर अपना जीवन जीना शुरू कर देते हैं। आप सभी से राय है कि सोशल मीडिया पे गंद फैलाने वाले संस्कारहीन लोगों की बातों पे ध्यान नहीं दें और अपनी जो है ज़िंदगी को आगे बढ़ाते रहें। और कभी भी इस प्रकार के लोग जब आप पे फब्तियाँ कसते हैं तो उनको नेगलेक्ट करें और उनकी बातों को पढ़ना छोड़ दें। इसी में भलाई है, ना कि रमिया की तरह कोई इस प्रकार का स्टेप उठाएं और अपने बच्चों को इस संसार के अंदर बिना माँ बाप का होने के लिए नहीं छोड़ें। दोस्तों, आप लोगों का क्या कहना जरूर कमेंट करें। मैं फिर आ जाऊँगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।